Hello students, welcome again to learn with Ditiman. तो हमने लास्ट वीडियो में किया था चिंतन यानी थिंकिंग, जिसमें हमने उस, उसकी अर्थ, परिभाषा और इसके अलावा चिंतन के कौन-कौन से साधन होते हैं ये सभी हमने पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे चिंतन के प्रकार। यहाँ से प्रश्न जो है वो आता ही है। चलिए स्टार्ट करते हैं चिंतन के प्रकार, Types of Thinking. जिम्बार्डो और रच 1977, ठीक है। जिम्बार्डो और रच के अकॉर्डिंग चिंतन कितने टाइप का है? तो जिम्बार्डो और रच ने चिंतन को दो भागों में बांटा है, स्वलीन चिंतन और यथार्थवादी चिंतन। जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है, स्वलीन चिंतन यानी कि स्व में लीन होकर चिंतन करना, और यथार्थवादी चिंतन यानी वास्तविकता से रिलेट करके और फिर चिंतन करना, ठीक है। चलिए हम इसको अच्छे से पढ़ लेते हैं। फर्स्ट है स्वलीन चिंतन, ऑटिज्म थिंकिंग। व्यक्ति अपने काल्पनिक विचारों एवं इच्छाओं की अभिव्यक्ति करता है। यहाँ पर व्यक्ति जो है वह स्वयं में लीन होकर काल्पनिक विचारों और इच्छाओं को अभिव्यक्त करता है, उस तरीके से वह सोचता है। और इसके एग्जाम्पल होते हैं स्वप्न यानी सपने देखकर, स्वप्न चित्र जो उसके स्वप्न में आते हैं उसको चित्रों के माध्यम से दर्शाना, अभिलाषाएं, कल्पित चिंतन, ये सभी चिंतन जो है वह स्वलीन चिंतन के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट यथार्थवादी चिंतन जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यह रियल लाइफ से जुड़ा हुआ थिंकिंग है, रियलिस्टिक थिंकिंग। इस चिंतन का संबंध वास्तविकता से होता है तथा इसके सहारे किसी समस्या का समाधान होता है। सपोज आपके सामने कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप उस वास्तविक जीवन से जुड़ी जो समस्या होती है उसके समाधान के लिए जो सोचते हैं वही चिंतन कहलाता है, वही यथार्थवादी चिंतन कहलाता है। इसीलिए स्वलीन चिंतन से बेटर है यथार्थवादी चिंतन। यथार्थवादी चिंतन को ही विवेचना या तर्कणा की संज्ञा भी दी जाती है। यानी यथार्थवादी शब्द ना मिलकर यदि विवेचना या तर्कणा यह शब्द आता है तो यह भी यथार्थवादी चिंतन ही कहलाता है। जैसे सफर के दौरान कार अचानक रुक जाती है, वहां कैसे किस कारण से गाड़ी रुक गई, तेल खत्म हुआ, इंजन खराब हो गया या अन्य खराबी हो गई। इस तरह चिंतन जो है यह यथार्थवादी चिंतन है, क्योंकि यह किससे रिलेट है, वास्तविकता से संबंधित है। यहाँ पर कल्पनाओं में रहकर उस समस्या का समाधान नहीं किया जा सकता। इसके लिए चिंतन कैसा करना होगा, यथार्थवादी चिंतन करना होगा। इसके लिए रियल लाइफ से जुड़कर उस चीजों को समझना होगा कि वह अचानक गाड़ी जो है वो किस कारण रुक गई है। तो यही होता है यथार्थवादी चिंतन। नेक्स्ट देखते हैं हम अभिसारी चिंतन, कन्वर्जेंट थिंकिंग। इसमें व्यक्ति पूर्व ज्ञान संचित का उपयोग करता है, पूर्व अनुभव का उपयोग कर समस्या का समाधान करता है। अब अभिसारी चिंतन क्या होता है, जिसमें हम कई दिशाओं में जा, जाते नहीं हैं बल्कि एक ही दिशा में आकर सोचते हैं। तो यह चिंतन जो होता है वो हमारे अनुभव पर आधारित होता है, यानी हमने पहले से जो सीखा हुआ होता है उसी के अकॉर्डिंग दोबारा से हम उसी बिंदु पर आकर सोच लेते हैं और हमारी समस्या सॉल्व हो जाती है। जैसे कि बुद्धि, मान लीजिए कोई भी आपके सामने समस्या आई, उस परिस्थिति को आपने पहले भी देखा था, तो आप बिल्कुल नहीं नेक्स्ट जो भी आपने अलग से नहीं सोचेंगे, जो आपका जो पहले का अनुभव था उसी को उठाकर आप इस बार अपनी समस्या का समाधान कर लेंगे। तो यहाँ आपने अलग से नहीं सोचा, पहले जो आपके पूर्व अनुभव थे, पूर्व ज्ञान जो था, जो आपके माइंड में पहले से ही संचित था, उसका उपयोग करके आपने अपनी समस्या सॉल्व की। यही होता है अभिसारी चिंतन। नेक्स्ट है अपसारी चिंतन, जिसे डाइवर्जेंट थिंकिंग कहते हैं। इस चिंतन में कुछ नया जोड़ा जाता है। जैसे हमने अभिसारी चिंतन में देखा कुछ भी नया ऐड नहीं किया गया, हमारा पूर्व अनुभव ही काम आया समस्या का समाधान करने में। लेकिन अपसारी चिंतन क्या है, इसके अंतर्गत हम कुछ नया ऐड करते हैं। इस चिंतन को सृजनात्मक चिंतन भी कहते हैं। यह नवीनता पर आधारित होता है। कोई समस्या आती है तो हम उसको विविध तरीके से सोचना प्रारंभ कर देते हैं, हम नई दिशाओं में, कई दिशाओं में जाकर सोचते हैं और अपनी समस्या का समाधान करते हैं। तो यह होती है अपसारी चिंतन। अभिसारी चिंतन का ही अपोजिट रूप है अपसारी चिंतन। जैसे कि कोई समस्या आई तो उसे हमने पहले उसका चित्र बनाया या मॉडल बनाया, उसके बाद उसके बाद उसके बारे में सोचना प्रारंभ किया। तो यह क्या है, अपसारी चिंतन, क्योंकि यहाँ हम कुछ नया बना रहे हैं, कुछ नया सृजन कर रहे हैं। नेक्स्ट है आलोचनात्मक चिंतन, जिसे एवोल्यूशन थिंकिंग भी कहते हैं। यहाँ आलोचनात्मक चिंतन यानी चिंतन तो हम कर रहे हैं, लेकिन चिंतन के बाद भी चिंतन कर रहे हैं, उसे कहते हैं आलोचनात्मक चिंतन। यानी जब हम बहुत ज्यादा गहराई में जाकर चिंतन करते हैं तो वह होता है आलोचनात्मक चिंतन। यहाँ पर हम उसके गुण, दोष, इन दोनों को आधार मानकर और फिर हम चिंतन करते हैं। हम चिंतन यथार्थवादी में हम यह देख रहे थे कि वास्तविकता से जुड़ी हुई जो घटनाएं थी उससे हमारी समस्या जो है वो किस तरीके से सॉल्व हुई, इस तरीके से चिंतन किया गया। अपसारी चिंतन में हमने देखा कि पूर्व अनुभव जो थे उनसे जुड़कर नहीं बल्कि हमने कुछ नया ऐड करके और फिर हमने अपनी समस्या का समाधान किया। अभिसारी चिंतन में हमने अपने पूर्व अनुभव का प्रयोग करके अपनी समस्या का समाधान किया, जबकि आलोचनात्मक चिंतन में हम उसके गुण भी देखेंगे, उसके दोष भी देखेंगे और उसके बाद हम चिंतन करेंगे। ठीक है, यह होता है आलोचनात्मक चिंतन। अब देखिए चिंतन के अन्य प्रकार भी हो सकते हैं। यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है कि उच्च स्तर का चिंतन कौन सा होता है और निम्न स्तर का चिंतन कौन सा होता है। सबसे पहले प्रत्यक्षात्मक या मूर्त चिंतन। अब ये चिंतन जो है वो निम्न स्तर का चिंतन होता है। क्यों होता है? क्योंकि हमें कोई भी चीज सामने दिखाई देती है, उसको देखकर हम क्या करते हैं, चिंतन करते हैं। मूर्त यानी चीजों को देखकर हम चिंतन करते हैं, इसीलिए ये निम्न स्तर का चिंतन कहलाता है। नेक्स्ट, कल्पनात्मक चिंतन, जैसा स्वलीन चिंतन में देखा था, यहाँ पर काल्पनिक बातें जो होती हैं वह माइंड में रहती हैं, स्वप्न के आधार पर जो सोचा जाता है वह कल्पनात्मक चिंतन कहलाता है। नेक्स्ट, प्रत्यात्मक चिंतन, यहाँ कुछ शब्द नहीं होते हैं, भाषा नहीं होती है, लेकिन क्या होता है, कुछ प्रत्यय होते हैं, कुछ बिंब होते हैं जिनको देखकर हम चिंतन करते हैं। नेक्स्ट, इससे अधिक उच्च स्तर का होता है तार्किक चिंतन, जो तर्क के आधार पर किया जाता है। तार्किक चिंतन जैसा ही विचारात्मक चिंतन है जो कि विचारों पर आधारित होता है, जिसमें भाषा जो है वो अहम रोल निभाती है। तो जो सबसे ज्यादा उच्च स्तर का चिंतन है वो विचारात्मक चिंतन होता है, जहां पर हम आलोचनात्मक चिंतन की तरह उसके गुण दोष सभी देखते हैं। ठीक है, तो यदि एग्जाम में क्वेश्चन आता है चार ऑप्शन, प्रत्यक्षात्मक चिंतन, कल्पनात्मक चिंतन, विचारात्मक चिंतन और तार्किक चिंतन, और पूछा जाए कि इसमें निम्न स्तर का चिंतन कौन सा है, तो आंसर होगा प्रत्यक्षात्मक चिंतन, जो कि सिर्फ सामने जो रखी हुई चीज होती है, वस्तु होती है, मूर्त अवस्था में होती है, उसे देखकर चिंतन किया जाता है। और यदि इसी के अपोजिट पूछा जाए कि उच्च स्तर का चिंतन कौन सा है, तो तार्किक और विचारात्मक चिंतन, ये दोनों उच्च स्तर के चिंतन माने जाते हैं। तो ये था आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट चिंतन के टाइप। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हमारे सेकंड यूनिट के लास्ट टॉपिक के साथ। Thank you.